यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, कुछ सी ई टी एग्ज़ाम्स जो मेंस एग्ज़ाम है उसके लिए कुछ प्रमुख ABBREVIATION यानी फुल फॉर्म से रिलेटेड क्लास इस वीडियो में हम करेंगे, जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावनाएँ हैं दोस्तों। क्योंकि प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में आपने देखा होगा बहुत सारे जो ना कंप्यूटर से हो या और भी किसी भी फील्ड से रिलेटेड हो, जो ABBREVIATION है, फुल फॉर्म है, वो पूछी जाती है। चलिए बिना कोई समय गवाए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला कंप्यूटर। कंप्यूटर की फुल फॉर्म आपको बतानी है दोस्तों, तो ये आपको पता होना चाहिए C common, O oriented, M machine, P particular या particularly, U united and user under technical and education research. तो आपसे ये रहेगा भी united used under technical education research, ये आपकी कंप्यूटर की फुल फॉर्म। उसके बाद अगला है वायरस। वायरस का दोस्तों vital information resources under siege, तो ये रहेगी आपकी वायरस की फुल फॉर्म। अगला है यू एम टी एस, इसका क्या अर्थ है ये, तो ये है दोस्तों यूनिवर्सल मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम, तो कम्युनिकेशन से रहेगा यूनिवर्सल मोबाइल टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम। उसके बाद अगला है AMOLED, A M O L E D, तो इसकी फुल फॉर्म रहेगी active matrix organic light emitting diode. तो आपको देखिए एल ई डी की तो पीछे से पता है light emitting diode, A M O की ध्यान रखनी है एक्टिव मैट्रिक्स ऑर्गेनिक, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद है ओ एल ई डी, तो ओ से आपने अभी देखा है ऑर्गेनिक, एल ई डी की आपको पता ही है लाइट एमिटिंग डायोड, तो दो फुल फॉर्म आपकी यहाँ से कवर होती हैं। उसके बाद है आई एम ई आई। दोस्तों ये होता है मोबाइल जो है ना, मोबाइल का आपने बहुत बारी सुना होगा, जब किसी का मोबाइल गुम हो जाता है तो वो I M E I number के थ्रू ही मिलता है, लोकेशन ट्रेस होती है अगर उसका इसको पता है तो। तो आई एम ई आई की फुल फॉर्म रहेगी दोस्तों इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंटल आइडेंटिटी, जैसा कि आइडेंटिटी से आप पता कर सकते हैं। उसके बाद है E S N. E S N का अर्थ है electronic serial number, electronic serial number. उसके बाद आगे चलते हैं दोस्तों, आगे है आपका G S T. G S T का अर्थ है goods and service tax. GST से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, उनका जिक्र भी आगे हम करेंगे। तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स। उसके बाद है गूगल। गूगल आप सभी जानते हैं एक सर्च इंजन है, तो global organisation of oriented group language of earth. तो गूगल की फुल फॉर्म बहुत सारों को नहीं पता होगी, तो ध्यान दीजिएगा। ग्लोबल क्योंकि ऑल अराउंड द ओवर है ये, organisation of oriented group language of earth. उसके बाद है याहू। याहू भी एक सर्च इंजन है, yet another hierarchical officious oracle. उसके बाद अगला विंडो। विंडो का है दोस्तों wide interactive network development for office work solution. तो कंप्यूटर से रिलेटेड ये हैं, कंप्यूटर की आपकी हो चुकी है, वायरस की भी आपकी हो चुकी है। उसके बाद आगे चलते हैं, आगे आपका है ई पी एफ ओ। तो इसमें दोस्तों आप सभी जानते हैं यू पी एस सी के अंदर ये वैकेंसी भी निकलती हैं। Employees provided fund organisation, E P F O, employees provided provided प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद अगला है सी आर आर, ये दोस्तों बैंकिंग के क्षेत्र में सी एल सी जो C R R, S L R इस तरीके की आपकी ये पूछी जाती हैं। तो सी आर आर का अर्थ है कैश रिजर्व रेशो। इसी प्रकार एस एल आर आपसे पूछ लेगा तो एस एल आर की फुल फॉर्म रहेगी, आर आर की रहेगी, ट्रिपल आर आर, ये आपका इकोनॉमिक्स में सभी करवाए हुए हैं। उसके बाद है सी एफ आर ए, इसका अर्थ है दोस्तों combined finance and revenue accounts, combined finance and revenue accounts. अगला है G P F, G P F का अर्थ है general provident fund, general provident fund. अगला G M T, G M T का अर्थ है ग्लोबल मीन टाइम। आपने G M T line Greenwich रेखा जो है सुनी होगी दोस्तों, और I S T standard time से सुने होंगे, तो ये आपके जो है ना रहेंगे। वीडियो अच्छी लग रही तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। G P S, G P S का अर्थ है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। क्या है? Global positioning system. उसके बाद अगला है G N P, G N P gross national product, gross national product. S C U, S C U का अर्थ है slightly enriched uranium, slightly enriched uranium. उसके बाद आगे चलते हैं, आगे है ए एस एल वी। तो ए एस एल वी का है ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ऐसे ही पी एस एल वी है तो पोलर सैटेलाइट होगा, ए एस एल वी है तो ऑगमेंटेड, बस आपको ये ध्यान रखना है। उसके बाद है आई सी यू, आई सी यू है दोस्तों आपका इंटेंसिव केयर यूनिट। हॉस्पिटल वगैरह में आपने बहुत सारी जगह आई सी यू लिखा देखा होगा, तो उसकी फुल फॉर्म होती है intensive care unit. A T M, A T M की बहुत बड़ी एग्जाम में पूछी जाती है, automated teller machine, automated teller machine. C T S, C T S का दोस्तों चेक ट्रांजैक्शन सिस्टम, जो चेक वगैरह बैंकिंग क्षेत्र से रिलेटेड ये रहेगा। उसके बाद है C T R, C T R है cash transaction receipt, cash transaction receipt. अगला है NEFT, N E F T, national electronics funds transfer, national electronics funds transfer. अगला G D P, gross domestic product. अगला है आपका F D I, F D I है दोस्तों फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। ये आजकल बहुत सारे मुद्दों में है दोस्तों, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। उसके बाद अगला आपका है दोस्तों I S D N, integrated service digital network, integrated service digital network. अगला सार्क, सार्क है South Asian association for regional cooperation. उसके बाद अगला है O M R, optical mark recognition. अगर ओ आपका जो है ना दोस्तों, आपने देखी होगी जो ओ एम आर शीट आप फिल करते हो जब एग्जाम देते हो, तो भी आपके जो गोल दायरे बढ़ते हैं वही आपका जो ना मार्क चेक होते हैं उसी तरीके से, तो वो O M R based sheet होती है, ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन। उसके बाद है ए एच आर एल, तो एशियन ह्यूमन राइट कमीशन आपका ये रहेगा, एशियन ह्यूमन राइट कमीशन। अगला है जे पी ई जी, ये आपका दोस्तों फोटो से रिलेटेड आपने देखा होगा ना, dot J P E G file, dot P E G file, तो ये जे पी ई जी रहेगा आपका ज्वाइन फ़ोटो एक्सपर्ट ग्रुप, यानी फ़ोटोज का कहीं भी आप जो पिक्सल मीडिया वगैरह देखते हो तो उसके पीछे डॉट जे पी ई जी लिखा रहता है, यानी कि वो आपकी वो पिक्चर फाइल है दोस्तों। तो join photo expert group. U R L बहुत बड़ी एग्जाम में पूछा जाता है। Uniform resource locator, U R L क्या है? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। इसमें दोस्तों वेब एड्रेस आपका भरा जाता है, किसी भी वेबसाइट का एड्रेस इसमें होता है। अगला है I R D P. I R D P है integrated rural development programme, integrated rural development programme. अगला है A S L U V, ये आपका हो चुका दोस्तों ऑगमेंटेड, और पी एस एल वी होगा तो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। उसके बाद अगला आपका है तो C S T. C S T है central sales tax, central sales tax. C R R है कैश रिजर्व रेशो। उसके बाद आपका है U D P. U D P है user datagram protocol, user datagram protocol. R T C है real time clock, real time clock. I P है, आई पी है आपका इंटरनेट प्रोटोकॉल। उसके बाद यहाँ पे एच टी टी पी आप भी आता है दोस्तों बहुत बारी, hyper text transfer protocol. CAG मैंने सुबह ही बताया है, controller and auditor general of India, जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक भारत का होता है। F E R A, FERA का अर्थ है foreign exchange regulation act, foreign exchange regulation act. ISRO, ISRO है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। उसके बाद आगे चलते हैं पीडीएफ। पीडीएफ का है दोस्तों आपका पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट, जो आप पीडीएफ में नोट्स वगैरह प्राप्त करते हैं तो portable document format, H T M L hyper text markup language. दूसरा है एच टी टी पी जो मैंने आपको बताया था। एफ टी टी पी है फाइबर टू द प्रीमिसेस या file transfer protocol. F T P, F T P होगा तो file transfer protocol, F double T P है तो fibre to the premises. NEFT आपको बता चुका हूँ दोस्तों, national electronics fund transfer. M I C R magnetic ink character recognition, M I C R बहुत बारी आता है। मैग्नेटिक इंक करेक्टर यहाँ पे रिकॉग्नाइजेशन की जगह रिकॉर्डर दे देता है, कई बार अलग अलग चेंज कर देता है। तो मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर नहीं आएगा यहाँ पे, ध्यान रखना, रिकॉग्नाइजेशन रीडर यहाँ पे कंफ्यूज आपको करता है। I F S C है Indian financial system code. I S P है internet service provider, I S P internet service provider. अगला E C S, E C S है इलेक्ट्रॉनिक्स क्लियरिंग सिस्टम। तो दोस्तों ये आपके अब कुछ प्रमुख ABBREVIATION थी, फुल फॉर्म थी जो आपके सी ई टी मेंस एग्जाम में आ सकती है। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।